हाय गाइस गाइस आज हम आपको अंकित की स्टोरी सुनाने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही फ़नी है, इसलिए स्टोरी एंड तक सुनिएगा। और स्टोरी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और अपना ओपिनियन हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा इस स्टोरी के बारे में। और आप सबके पास भी अगर कोई स्टोरी हो तो आप, मैं, आप मुझे अपनी स्टोरी ईमेल कर सकते हैं। ईमेल मैंने इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में ऐड किया है तो आप वहाँ से चेक करके मुझे ईमेल कर सकते हैं। तो चलिए अंकित की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। ये कहानी अंकित की है। अंकित बहुत ही शरारती लड़का था। वो अपनी सौतेली आंटी और कज़न मानसी के साथ रहता था। अंकित की एज लगभग 18 साल थी और मानसी की 24। अंकित के पेरेंट्स उससे परेशान होकर उसे आंटी के घर भेज देते थे, जहां अंकित मानसी और रेखा आंटी को बहुत परेशान करता था। अंकित मानसी और रेखा आंटी के साथ प्रैंक करता रहता था। वो उसके प्रैंक से तंग आ चुके थे। एक दिन मानसी को एक आइडिया आया। मानसी ने रेखा आंटी को बोला, चलो अब हम अंकित के साथ प्रैंक करते हैं। हम उसे कम्प्लीटली इग्नोर करेंगे। हम उससे कहेंगे कि पास वाले तालाब में जो नहाता है वो गायब हो जाता है और अंकित इतना बेवकूफ़ है कि हम उसे ये यकीन करा सकते हैं। तो अगले दिन दोनों उसे पास वाले तालाब में ले गए और उसे बताया सब कुछ। अंकित को ये मजाक लगा और वो सीधा तालाब में उतर गया। जैसे ही अंकित बाहर आया, मानसी ने, मानसी और रेखा आंटी ने एक्टिंग करने, करना शुरू कर दिया। वो कहने लगे, अंकित कहाँ है? अंकित सच में गायब हो गया क्या? ओ माय गॉड। फिर दोनों एक्टिंग करते करते घर आ गए और अंकित उनके पीछे पीछे, मैं यही हूँ, मैं ये हूँ, यही हूँ, चिल्लाता रहा। घर आने के बाद अंकित की तमाम कोशिश करने के बाद भी वो दोनों अंकित को इग्नोर करते रहे और अंकित बोल बोल के परेशान हो गया तो अपने रूम में चला गया। अंकित समझ गया कि अब ये लोग उसे एक, उसकी एक नहीं सुनने वाले, चाहे वो कुछ भी बोल, बोले या घर को कोई भी, घर का कोई भी सामान तोड़ दे, वो उसे इग्नोर ही करेंगे। तभी उसने देखा कि मानसी घर में पोछा लगा रही है। उसने मानसी को आवाज़ दी पर उसने इग्नोर कर दिया। अंकित को आइडिया आया। अंकित ने तुरंत अपने सारे कपड़े उतार दिए और अंडरवेयर में बैठ गया। तभी मानसी उसके रूम में आ गई। उसने अंडरवेयर उस, उसे अंडरवेयर में देख मानसी थोड़ा एम्बेरस हो हुई, बट उसको इग्नोर करते हुए वो कमरा साफ़ करने लगी। अंकित अब इरिटेट हो गया था और तो उसने अंडरवेयर भी उतार दी और पूरा नंगा हो गया। मानसी बहुत शॉक्ड हो गई थी। मानसी जल्दी जल्दी अंकित को इग्नोर करते हुए उस रूम से बाहर निकल गई। नीचे आंटी खाना बना रही थी। वो अंकित के आंटी के पास गई और हँसते हुए कहा, मम्मी, आप यही, आप यकीन नहीं करोगी, अंकित पूरा नंगा हो गया है। हो सकता है वो नीचे आए, उसको देखकर बिल्कुल रिएक्ट मत करना। अभी ये बात चल ही रही थी कि आंटी के कुछ बोलने से पहले ही अंकित नीचे आ गया और आंटी के होश उड़ गए। आंटी जल्दी से पलट गई और खाना बनाने लगी और उधर अंकित ऐसे ही बिना कपड़ों के सोफे पे बैठ गया। मानसी भी जाकर दूसरे सोफे पे बैठ गई और फ़ोन चलाने लगी और चुपके से अंकित का वीडियो भी बना लिया। खाना बनने के बाद आंटी नहाने चली गई और अंकित जाके आंटी के रूम में बैठ गया कि शायद अब आंटी उसे रूम से बाहर जाने के लिए कहेंगी। तभी आंटी रूम में आ गई। अंकित को वहाँ देख कर वो शॉक्ड रह गई। अब अगर वो रूम से बाहर जाती हैं तो अंकित को पता चल जाएगा। तो आंटी ने टॉवल खोल दी। उन्होंने सिर्फ ब्रा और पैंटी पहनी हुई थी। ये देखकर अंकित को बड़ा अजीब लगा तो वो दरवाज़ा खोल के बाहर आ गया। बाहर लॉबी में उसे मानसी मिली। अंकित से और सहन नहीं हुआ तो अंकित वहीं डिस्चार्ज हो गया और मानसी मन ही मन हंसने लगी। दूसरे दिन अंकित ने सोचा शायद अभी भी वो गायब है। वो फिर से बिना कपड़ों के नीचे आ गया। नीचे हॉल में आते ही उसे उसके होश उड़ गए। मानसी ने अपने फ्रेंड्स को घर पर इनवाइट कर रखा था। अंकित को ऐसे देख सब लड़कियाँ ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। अंकित समझ गया था कि उसके साथ प्रैंक हुआ है। वो अपने रूम में जाने लगा तो मानसी ने कहा, अरे कहाँ जा रहे हो अंकित, कल तो तुम ऐसे ही घूम घूम रहे थे पूरे घर में। और उसने कल की वीडियो अब दोस्तों को दिखाई और अंकित को खूब एम्बेरस किया। तो गाइस, अंकित की स्टोरी यहीं ख़त्म होती है। गाइस, आप सबके साथ ऐसा घर में कभी हुआ है? घर वालों ने इस तरीके से इग्नोर किया है? हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर मैं अपनी बात कहूँ तो हम लोग ना बचपन में ऐसे ही बस खेल खेल में इग्नोर करते थे, पर ऐसे नंगा वाला कोई punishment नहीं होता था। लेकिन इग्नोर करने वाला गेम हम लोगों ने बहुत खेला है। आप सबके साथ ऐसा कुछ हुआ है? हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये भी बताइएगा अंकित की स्टोरी आपको कैसी लगी। स्टोरी अच्छी लगी हो, फ़नी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को subscribe कीजिएगा और पास में लगे घंटे को भी बजाना है।